नमस्ते गाइस, मेरा नाम है अभिमन्यु, स्वागत है आप सभी का speakurbanenglish में। दोस्तों, लाइफ में हमें बहुत बार इन तरीकों के सेंटेंसेस का यूज करना पड़ता है। जैसा कि अगर मैं कहूँ मेरा खाना पक्का है, मेरा आना पक्का है, मेरा जाना पक्का है। तो दोस्तों पक्का है, पक्का है, इन तरीकों के सेंटेंसेस का यूज हम अपनी डेली कन्वर्सेशन में बहुत बार करते हैं। तो आज के वीडियो में यही सीखेंगे इन तरीकों के सेंटेंसेस को इंग्लिश में किस रूल के अकॉर्डिंग आप फॉर्म कर सकते हैं। तो आइए दोस्तों रूल देखते हैं। रूल होता है आपका subject plus is am are, कुछ भी आ सकता है दोस्तों। उसके बाद बाउंड टू वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और लास्ट में आपका ऑब्जेक्ट। ठीक है दोस्तों, सिंपल सा रूल है, एग्जाम्पल से बेहतर समझते हैं। देखिए पहला है आपका मेरा वहां जाना पक्का है, मेरा वहां जाना पक्का है। I am bound to go there, I am bound to go there. हमारा ये सीखना पक्का है, हमारा ये सीखना पक्का है। We are bound to learn this, we are bound to learn this. उसका खेलना पक्का है, उसका खेलना पक्का है। He is bound to play, he is bound to play. उसका यहाँ आना पक्का है, उसका यहाँ आना पक्का है। He is bound to come here, he is bound to come here. हमारा उसे मारना पक्का है, हमारा उसे मारना पक्का है। We are bound to beat him, we are bound to beat him.